पिल रहा है तो यहां पर देखना अच्छे से चल रहा है अगर हटाते हैं तो काम नहीं करते हैं हेलो फ्रेंड्स अभी जो आप देखें एक छोटा सा एम्पलीफायर है एम्पलीफायर आपने ओक्स केबल से चलाया होगा यह फिर मेमोरी कार्ड से चलाया होगा लेकिन गाईस अगर बात करें यह जो आप तेख रहें यह एक CD है इस CD में जो भी storage है अभी यह audio CD है simple इस audio CD के अंदर जो भी storage है song, picture वो सब इसके उपर आ जाएगा यानि कि इस amplifier के उपर आ जाएगा तो इस technology को यूज करने के लिए आपको लेना होगा यह laser lens system होता है यानि कि यह controller होता है यह फिर बिल्कुल उस तरह से audio को generate कर सकता है जिस तरह से आपके aux के अंदर आती है तो अभी जो आप देख रहे हैं यह lens है यह DVD के अंदर से आप ले सकते हैं यह फिर laptop के अंदर से भी ल वह connections आपको लेने होगे तो इसके अंदर आप देखें यह laser होता है laser diode simple तो इस laser diode को टू वायर से आपको joint करना होगा ground और positive तो यह जो आप देखें यह इसका positive होता है और यह इसका negative होता है तो दो वायर यहां से आपको connect करने है जिससे कि आपका laser control हो सके और अभी जो आप देखें यह PCB actual में जो crack हुई हुई है यानि कि तूटी हुई है तो इसके track जो है वो ठीक है तो यहां से हम इस track को ले होता है यानि कि जो भी उपर data जा रहा होगा DVD के थूरू वो data यहां से आपको मिल जाएगा तो यह connection कर लेते हैं इससे पहले आपको देखना होगा यह जो system आप देख रहे हैं यह mechanical system करने की कोशिस की है ताकि हम आसानी से इस CD को इस पर move कर सके तो इसके लिए आपको यह old DVD के अंदर से मिल जाएगा तो यहां पर यह fix करना होगा अभी आप देख रहे हैं यह आसानी से इस motor पर fix हो चुके तो इसे मूँ करेंगे मूँ करने के बाद आपका जो CD होगा यह इस तरह से इस पर मूँ करेगा तो बहुत ही अच्छे से मूँ कर पाएगा तो इसका data decode हम कर पाएगा इसके अंदर dots होते कुछ codes होते उन dots के अंदर ही आपका data storage रहा होता है ठीक है तो यह technology कैसे काम करती है यह देखने की कोशिस करते है first of all हमे connection करने laser diode के और two connection आपको यहां से लेने जो photo sensor से आते हैं अगर आप कोई laptop का लेते हैं तो वहाँ पर photo sensor के बहुती simple तर देखें यह इसके coordinates के होते हैं XY coordinates के यह coil होती है इसे actual measurement लेना होता है जब भी यह DVD के अंदर move करती है CD तो यह automatic अपना measurement कर लेता है तो हमें यहां पर measurement नहीं करना हम अपने hand से ही इसे इस परकार से पकड़ने की कोशिस करेगे और जो भी song होगा उसे decode करने की कोशिस करते है connection करते हैं इसके अंदर तो इसके लिए आप देखें यह एक amplifier है simple छोटे से audio signal को यह बड़े audio signal में convert करता है then आप इसे speaker पर सुन सकते हैं तो यहां पर आप ox भी लगा सकते हैं simple यहां पर ox का ground और यहां पर ox का positive लगाना होगा तो यही connection हमें यहां पर करने होगे और laser का आप 5 वोल्ट से इस laser diode को glow कर सकते हैं तो इस laser diode के अगर technology की बात करें तो जैसे ही laser diode glow होता है तो laser light पढ़ती है आपकी cd के उपर यह जो आप देखें यहां पर इस side यह laser light पढ़ती है then उसके बाद यह reflect होके वापस जाती है then उसे photo sensor sense करता है और उसे उसी data के according यहां पर generate कर दे तो इस technology पर यह काम करता है तो कर लेते हैं इसे यहां पर हमारे total connection हो चुके है यह जो आप देखें यह laser diode के और यह होगा आपका जो audio input होगा यानि कि data output होगा ठीक है यहां से data output मिलेगा यह directly connected है आपके optical source से यानि कि जो photo source है photo sensor है उसी से connect है यहां पर इसे glow करके देखते है laser को की यह काम कर रहा है यह फिर नहीं कर रहा है तो guys इसकी protection के लिए हमने resistance laser diode के सीज में connect कर दिया है तो इसे connect करते हैं 5V apply करते हैं ताकि आपका जो laser है वो खराब ना हो पाए इसलिए यह किया है तो देखने आप यहां पर laser glow कर रहा है यानि कि हमारा laser source अच्छे से काम कर रहा है अभी इसे यूज करके देखते हैं इस सिस्टम पर तो अपने मोटर को मूग करते हैं यानि कि इस मोटर को 5V से मूग करते हैं यहां पर 9V की बैटरी कनेक्ट करते हैं तो first of all हम connection कर लेते हैं laser का तो laser का connection आप resistance के माधियम से इसके अंदर ही connect कर सकते हैं और यह जो आ प्रेटरी के negative ग्राउंड पर ठीक है तो connect करते हैं इस प्रोपर connection हो चुके हैं हमारे lens के सिस्टम के भी यानि कि हैड की डिवीडी हैड के भी system के भी हमारे connection हो चुके हैं और यह जो आप देखें इस मोटर को रोटेट करने के लिए यानि कि इस पूरे सिस्टम को रोटेट CDE ही लेनी है वीडियो पर यह support नहीं करेगा क्योंकि अगर वीडियो पर सपोर्ट करेगा तो वहां पर हमें बहुत सारा सरकीट बनाना होता है यह फिर microcontroller की भी जरूरत हो सकती है ठीक है तो अब हमने के वल ओडियो के लिए यह सरकीट बनाने की कोशिस की है तो इसे ऑप थे खिए आपको यह दीख रहें लेंस के अंदर भी पार सप्लाइ आचुकिन करते थे अभी हमारा जो रोटेसन वह ओन ऊचुकई यानिकि हमारा मेकेनिकली सिस्टम ओन हो चुका है सीडी मूव कर लिया तो यह दोट्स को लेजर कोसिस करेगा डिकोड करने की यानिकि इस लेंस के माध्यम से देन उसके बाद देखते हैं क्या परफॉमेंस होती है तो आपको बहुती सावधानी से करना है और ध्यान देना य यह हिलना नहीं चाहिए तो साइद अभी सैट करना होका तो साइद आपको ख्रियर हो रहे है अभी जैसे हिलता है तो काम नहीं रहे है तो यह जो एक्च्छल में यहाँ पर फोड़ा बेल रहा है इस वजह से यह एरर आ रहा है थोड़ा तो कुछ हैराब आ रहा है तो अच्छे से ये डिकोड कर रहा है तो सायद ये खिल रहा है तो यहां पर देखना अच्छे से चल रहा है अगर हटाते हैं तो काम नहीं करते हैं तो सायद हमारा जो सिस्टम है यह वाइब्रेट के वजह से दूर जा रहे हैं तो फिर से कोशिस करते हैं कोई वायर लूज है सायद झाल